Hello friends, welcome to my YouTube channel Jagdeep Barthwal biology tutorial. And आज इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है Bt cotton. लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि अगर किसी प्लांट में you know insect लग जाए या पेस्ट लग जाए तो उसको मारने के लिए हम इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड डालते थे। और इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड क्या होते हैं? वो केमिकल्स होते हैं। और केमिकल्स क्या करते हैं? कहीं ना कहीं प्लांट को भी और सॉइल को भी नुकसान पहुंचाते थे। तो साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, एक तरीका निकाला कि हमें you know ना पेस्टिसाइड की जरूरत पड़े ना इंसेक्टिसाइड की जरूरत पड़े। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्लांट को ही जेनेटिकली मॉडिफाइड कर दिया, यानी प्लांट के जीन्स में या कह लीजिए डीएनए में मैनिपुलेशन कर दिया, ठीक है, जिससे वो खुद ब खुद क्या बन गया, इंसेक्ट रेजिस्टेंट या पेस्ट रेजिस्टेंट बन गया। तो Bt cotton उसका ही एग्जांपल है, ठीक है। तो अगर देखें हमारी एनसीईआरटी में कहा कि कुछ स्ट्रेन्स होती हैं एक you know bacterium की जिसका नाम है बैसिलस थुरिनजेनेसिस। बैसिलस थुरिनजेनेसिस ये बैक्टीरियल स्ट्रेन है या बैक्टीरिया है, ये एक प्रोटीन बनाता है। क्या बनाता है? एक प्रोटीन, यानी कि ये बैक्टीरिया एक प्रोटीन बनाता है या एक टॉक्सिक प्रोटीन बनाता है जिसको खा के इंसेक्ट्स मर जाते हैं। और यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल दिए हुए हैं जो आपको बोर्ड एग्जाम के लिए रट्टा भी मारने हैं। ओके, लेपिडोटेरेंस दे रखा है जिसमें टोबैको बडवॉर्म आता है और आर्मी वॉर्म आता है, ठीक है। Coleopterans दे रखे हैं जिसमें बीटल्स आते हैं, एंड Dipterans दे रखे हैं जिसमें फ्लाइस और मॉस्किटोस आते हैं। तो इस प्रोटीन को खाकर ये लेपिडोटेरेंस, Coleopterans एंड Dipterans मर जाते हैं। और ये सारे एग्जाम्पल आपको याद करने हैं बोर्ड एग्जाम के लिए, बड़े इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। अब होता क्या है कि जो ये बैसिलस थुरिनजेनेसिस है, ठीक है, ये जो प्रोटीन बनाता है ये क्रिस्टल फॉर्म में बनाता है। तो आपकी एनसीईआरटी में भी लिखा हुआ है कि ये क्या बना रहा है, प्रोटीन क्रिस्टल की फॉर्मेशन करता है। और इन क्रिस्टल्स में टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन प्रेजेंट होता है। क्या होता है इनके अंदर? टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल, यानी इंसेक्ट को मारने वाला प्रोटीन, ठीक है। तो टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन होता है ये, जिसको खा के इंसेक्ट मर जाते हैं। एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिया, अगर आप ध्यान देंगे, क्वेश्चन पूछा है हमसे कि why does this toxin not kill the bacillus, कि बैसिलस के अंदर यानी इस बैक्टीरिया के अंदर ये टॉक्सिन बन तो रहा है लेकिन ये बैसिलस को मारता नहीं है, लेकिन अगर कोई इंसेक्ट इसको खा रहा है, है ना, कोई इंसेक्ट इसको खा रहा है तो इंसेक्ट मर जा रहा है, ऐसा क्यों? होता क्या है कि ये जो प्रोटीन जब बन रहा है बैसिलस के अंदर तो वो इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में बनता है, इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन की फॉर्म में ये बनता है। ये इंसेक्टिसाइडल जो प्रोटीन है वो बैक्टीरियम के अंदर इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन की फॉर्म में बनता है, यानी कि ये अभी एक्टिवेट नहीं है और इसको एक्टिवेट होने के लिए Alkaline pH की जरूरत होती है और ये Alkaline pH बैक्टीरियम के अंदर नहीं होता है। लेकिन होता क्या है, जैसे ही कोई इंसेक्ट इसे इंजेस्ट करेगा तो ये जो इनएक्टिव टॉक्सिन है ये कन्वर्ट हो जाता है एक्टिव फॉर्म में।
ठीक है। और एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि इंसेक्ट के गट में इसे Alkaline pH मिल जाता है। ओके, तो इंसेक्ट के गट में Alkaline pH की प्रेजेंस हमें देखने को मिलती है, तो ये इनएक्टिव फॉर्म वाला जो प्रोटीन है वो एक्टिव हो जाता है। और जैसे ही ये एक्टिव होता है ये घुलना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि ये जो प्रोटीन था ये क्रिस्टल फॉर्म में होता है, है ना, इसलिए इसको क्राई प्रोटीन भी कह देते हैं। तो ये क्रिस्टल फॉर्म वाला प्रोटीन ये अब घुलना स्टार्ट हो जाता है, कहां? गट में, किसके? इंसेक्ट के। और जैसे ही घुलना स्टार्ट होता है ये वहां पे छोटे छोटे पोर्स क्रिएट कर देता है, उन पोर्स में पानी भरता है, ठीक है, जिससे सेल क्या होता है, आपका सेल में स्वेलिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, सेल फूलने लग जाता है और फूलने के बाद सेल आपका फट जाता है। अब जैसे ही आपके you know mid gut epithelium cell के सेल्स जो हैं ये फट जाएंगे तो क्या होगा, इवेंचुअली क्या होगा, आपका इंसेक्ट मर जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही ये एपिथेलियल सेल फटे, है ना, आपके ये प्रोटीन जो था गट में उसको Alkaline pH मिला, Alkaline pH मिलने के कारण वहां उसने छोटे छोटे पोर्स क्रिएट किए, पोर्स के अंदर पानी वानी भर गया, पानी वानी भरा तो क्या हुआ, सेल आपके फूलना स्टार्ट हुए और अल्टीमेटली फट गए। और जैसे ही सेल फटे अल्टीमेटली क्या होगा, आपके इंसेक्ट क्या हो जाएगा, टाई टाई फिश, यानी कि आपका इंसेक्ट मर जाएगा। ओके, सो ये Bt cotton का एग्जांपल बहुत इंपॉर्टेंट है अगर हम देखें board exam point of view से। आगे बढ़ते हैं तो एक चीज हमें समझ में आई कि हमने बैसिलस थुरिनजेनेसिस से एक जीन निकाला, ओके, जो क्या बनाता था, इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन बनाता था। इस जीन को हमने कहां डाल दिया, कॉटन प्लांट के अंदर। कॉटन प्लांट के अंदर जाके क्या किया उसने, सेंट्रल डोगमा, यानी कि पहले ट्रांसक्रिप्शन की, यानी कि जीन ने पहले बनाया एमआरएनए और फिर ट्रांसलेशन की, यानी कि एमआरएनए से फिर बनाया प्रोटीन। लेकिन जो ये प्रोटीन बना ये इंसेक्टिसाइडल था, ओके। और इस इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन को जब इंसेक्ट ने खाया, और जब इंसेक्ट खा रहा है, ध्यान रखिएगा वो स्टेज है उसकी लार्वल स्टेज, ये जो भी खाने पीने का कार्यक्रम हो रहा है वो लार्वल स्टेज में हो रहा है। तो लार्वल स्टेज में जब इंसेक्ट ने इसको इंजेस्ट किया तो वो उसके गट में पहुंचा, ओके। गट में पहुंचने के बाद ये जो क्रिस्टल फॉर्म वाला प्रोटीन था ये वहां घुल गया। घुलने के बाद उसने वहां पे उसका क्या, क्या किया, उसके एपिथेलियल सेल को क्या कर दिया, वहां पे छोटे छोटे पोर्स क्रिएट किए। पोर्स क्रिएट करने के बाद वहां पानी वानी भरा, वो स्वेल हो गया, स्वेल होने के बाद वो फट गए सेल्स और इवेंचुअली आपका इंसेक्ट मर गया। सेकंड, हमारी एनसीईआरटी में कहा है कि हम जो ये स्पेसिफिक बीटी टॉक्सिन जीन निकालते हैं किसी बैक्टीरियम से, जैसे कि बैसिलस थुरिनजेनेसिस से, ये क्या होते हैं, ये इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक होते हैं, यानी कि हर इंसेक्ट के लिए एक पर्टिकुलर कोई जीन होगा, यानी कोई भी इंसेक्ट है उसको मारने के लिए कोई पर्टिकुलर जीन होगा जो प्रोटीन बना रहा होगा, और उस प्रोटीन को जब कोई वो इंसेक्ट खाएगा तो वो मर जाएगा। हमारी एनसीईआरटी में दो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, दो या तीन कह लीजिए, इंपॉर्टेंट जीन्स दे रखे हैं, ठीक है। पहला दे रखा है आपका Cry IAc और क्राई टू ए बी। तो ये जो जीन्स हैं Cry IAc और क्राई टू ए बी, ये एक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन बना रहे होंगे जिसको खा के कौन मर रहा है, कॉटन बोलवॉर्म्स, यानी कि Cry IAc और क्राई टू ए बी से हम कंट्रोल करते हैं कॉटन बोलवॉर्म्स को। दूसरा एग्जांपल हमारी एनसीईआरटी में दिया है जीन Cry IAb का, जो कंट्रोल करता है कॉर्न बोरर्स को। किसको कंट्रोल करता है? कॉर्न बोरर को, ठीक है। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट एग्जांपल है Cry IAc and Cry two A B, जो कॉटन बोलवॉर्म को कंट्रोल करते हैं, and Cry one A B control करता है कॉर्न बोरर को। तो ये एग्जांपल भी आपने रट्टा मार लेना है, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम में मेरे ख्याल से दो साल पहले, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, ये पूछा गया है। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ओके, इसको पक्का आपको तैयार करना है बोर्ड एग्जाम के लिए। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।